Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, continue कर रहे हैं आपके ट्वेल्थ की sociology से। तो हम देख रहे थे एजुकेशन सिस्टम, तो वहाँ पे हमने देखा था बहुत अच्छा वाला सिस्टम हमने पढ़ लिया कि कैसे वेदों में बढ़िया बढ़िया नॉलेज दिया जाता। आज जो पढ़ेंगे वो थोड़ा सा डिप्राइव पार्ट होगा, थोड़ा सा डीमोटिवेटिंग चीज होगी हिंदू कल्चर या हिंदू एजुकेशन की। स्टार्ट करते हैं। It is observe that during the later Vedic period, later Vedic period, उसके पहले early Vedic period, women were denied access to upanayana या उपनायन सेरेमनी। उपनयन सेरेमनी क्या थी? जहां पे आप लोग धागा पहनाते थे औरतों को और उसके बाद उनको एजुकेशन दे देते थे कि अब आप पढ़ाई लिखाई कर सकती हैं। Which then denied them access to learning. अगर वो धागा ना पहने तो उसके मतलब क्या सीधा सीधा कि वो पहले तो उपनयना हटा दिए और उसके बाद क्या कर दिया, एजुकेशन ही मना हो गया। जैसे कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में भी यूज करते हैं, जैसे कि समझिए अगर मेरे विचार अच्छे नहीं है तो लिखूं कि चोरी करना मना है, ठीक है, ये कहाँ लिखा है? कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा गया है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। तो और इससे क्या हो रही है, चोरी नहीं हो रही है। तो उसके लिए मैं क्या कर दूं, मैं सीधा सीधा कॉन्स्टिट्यूशन को हटा दूं तो न रहेगा कॉन्स्टिट्यूशन, न रहेगा बांस, न बजेगी बांसुरी। उसी तरह से ये सेरेमनी के थ्रू उनको एजुकेशन दिया जाता था, तो हमने सीधा बोला वो सेरेमनी हटा दो, अपने आप एजुकेशन भी हट जाएगा। तो देखिए एजुकेशन गायब हो गया। There was emphasis on the institution of sacrifice and this led to the growth of large amount of literature related to sacrifice. जैसे कि सैक्रिफाइस मतलब क्या बोलते हैं, यज्ञ। यज्ञ की मीनिंग क्या होती है? आप अगर ओम जैसे बोलते हो उसमें कुछ आ यज्ञ के उसमें कुंड में जब कुछ डालते हो तो भगवान वहां से आपको आशीर्वाद में कुछ देते हैं। ये पूरा सिस्टम होता है यज्ञ सिस्टम का। लेकिन अब इसे को सैक्रिफाइस कर लिया, इसमें बलि जो बोलते हैं, आपको कुछ ना कुछ जो ये बोला ना मैंने कुछ पार्ट देता हूँ, मैं जो मैं देता हूँ तो वहां से गॉड कुछ मुझे देते हैं, तो ये सेक्रीफाइस का पार्ट था। अभी सेक्रीफाइस की लिमिट बढ़ती जाए। पहले क्या था, घी था, अनाज था और खाने पीने की चीज़ें थी। उसके बाद ये धीरे धीरे एनिमल्स की डिमांड करने लगा, तो फिर धीरे धीरे बकरे आए, गोट, गोट को हटा के फिर आ, काऊ भी लाया गया, काऊ को ला के हॉर्स लाया गया, हॉर्स को हटा के ह्यूमंस लाए गए, ह्यूमन चाइल्ड। जी हाँ, यहाँ तक पहुँच चुका था। इसी को बोलते हैं सेक्रीफाइस। अच्छा, तो इनको अलग अलग नाम बोलते थे, यज्ञ के अलग अलग नाम थे, जैसे कि अश्वमेध। अश्वमेध मतलब क्या था, यहाँ पे घोड़े की बलि दी जाती थी। जी हाँ, राजा जब भी बहुत होगा उसका राजपा राज्याभिषेक होता था ऐसा, तो ये सब चीज़ें लिखी गई, आपको जानना पड़ेगा अश्वमेध, ठीक है। तो यज्ञ के बहुत सारे टाइप थे। यज्ञ पे प्रॉपरली जैसे कि आप लोग यज्ञ का साइज क्या होना चाहिए, जो कुंडल होता है उसका शेप क्या होना चाहिए, ये सब भी प्रिसाइजली लिखा गया है। कौन से वेद में? यजुर्वेद में। यजुर्वेद में।
ठीक है। अब सामवेद, सामवेद में गाने लिखे गए जो आ, किसी के सेक्रीफाइस पे या किसी को किस टाइम पे क्या गाने चाहिए, तो सेरेमनी के टाइम पे क्या है, तो ये वेदों में लिखे गए। तो इसीलिए बोला यहाँ पे कि लिटरेचर आने लगी सेक्रीफाइस से रिलेटेड। तो आप लोग को मालूम है ऐसे बुक होती है, समझिए पहले आज से सौ साल पहले समझो डेढ़ सौ पेज की बुक थी, आज हम लोग आज आ चुके थोड़ा मैं लिखूंगा, उसके बाद मेरे आने, आगे आने वाली पीढ़ी लिखेगी। तो वेद ऐसे बने, एक ही दिन में वेद को लिख नहीं दिया गया, लोग आए एडिशन करते गए। तो the first millennial C saw the rise of states and increasing instability resulting from territorial expansion, and there was disintegration of tribal units, chieftains were overthrown. तो क्या हो रहा था, अब मार काट चलो, लालच, ग्रीडीनेस चालू हो चुका था, क्योंकि लोग सोसाइटी देखिए, जब भी सोसाइटी, इसके लिए आप कोई भी चीज़ जब हिस्ट्री की पढ़ेंगे ना, एक चीज़ से रिलेट नहीं करना है कि अचानक से सब लालची हो गए क्या, आपको साइड बाय साइड पढ़ना पड़ता है कि क्या उस टाइम पे बाहर से अटैक हो रहे थे, क्या हमारे पास लालची राजा भी थे क्या, उसके अलावा क्या उस टाइम पे फमाइन आए थे, फमाइन मतलब सूखा पड़ा था, ऐसी चीज़, क्या फ्लड आए थे इंडिया में, उस हिसाब से रिएक्शन आता है। तो एक सिंपल इशू से नहीं होता कि सब चीज़ें अचानक से खराब हो गई या यज्ञ सेक्रीफाइस होने लगा उससे सब का सब खराब होने लगा। इकोनॉमी क्या उस टाइम पे डिस्टेबलाइज हो चुकी थी, कोई बेकार डिसीजन मेकिंग राजा भी आया था क्या, तो क्या हुआ ऐसा रीजन कि ये सब चीज़ें खराब होनी शुरू हो गई। तो जब बोलते हैं सोने की चिड़िया थी भारत, तो ये क्यों लेटर जब बोलते हैं कि लेटर मिलेनियल सीई में ये चीज़ें खराब होने लगी, ठीक है। तो इसी तरह से याद रखना है आप लोग को। अच्छा मुझे मिलेनियल का मतलब बताइए, मिलेनियल सीई का मतलब लिखिए। आप लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में अभी तक आप लोग को आ जाना चाहिए, ये एट्थ नाइन्थ टेंथ में बता दिया जाता है, ठीक है। सो अब उसमें क्या ट्राइबल यूनिट्स, अब देखिए पहले राजा जनपद बोलते, जनपद से बड़ा महाजनपद, ये लोग लड़ाई कर रहे थे, जैसे कि आप लोग कुरुदेश था, पांड पांडव था, ऐसा था। फिर उसी तरह से हमारा मगध था, ऐसे अलग अलग महाजनपद से वृष्टि थी, ऐसे महाजनपद अपने में लड़ाई करते थे, अपने में समझ के वो लोग ले लेते थे अपना। लेकिन अब क्या हुआ, ये लोग जंगल में जाने लगे, ट्राइबल्स को हराने लगे, वहां पे लोगों को तोड़ने लगे, उनको मारने लगे, क्योंकि उनके पास हथियार नहीं थे, तो उनको उनके घर से निकाल दिया गया। और आपको मालूम है अब नेचर भी डिस्ट्रक्ट होने लगी, नेचर डिस्ट्रक्ट हुआ तो उसका कॉज इनको भी दिखेगा, और फिर से सिचुएशन और खराब हो गई। ये पूरा बोलते हैं ना विशियस साइकिल बन गया चुका था, ठीक है। तो इन दिस सिचुएशन चीफ्टेंस मतलब जो छोटे छोटे गांव के चीफ रहते हैं, जो पूरे गांव का भार संभालते थे, उनको हटा दिया जाने लगा, क्योंकि वो क्या बोलते थे कि हम जब तक ये हमारा राजपाट नहीं देंगे हम डटे रहेंगे, खाना पानी सब छोड़ देंगे, हम लोग हम लोग खेती नहीं करेंगे, टैक्स नहीं देंगे, कुछ भी नहीं। तो ये चीफ्टेंस बहुत अच्छे लोग थे, लेकिन इनको भी क्या करना था, अब वही चीज मैं बोला ना, चोरी करना मना है तो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है तो कॉन्स्टिट्यूशन को ही हटा दो। इसी तरह से चीफ्टन सबको मोटिवेट कर रहा है, चीफ्टन को ही हटा दो, तो इस तरह से होने लगा। In this situation of seeming hopelessness emerges asceticism.
एसेटिज्म मतलब देखिए सब कोई ग्रीडी हो रहे हैं, सबको कुछ ना कुछ चाहिए, कुछ ना कुछ चाहिए। तो इसी में एक साइड में रोल आया कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे मेरा जीवन जो है ये जो या पैसा हुआ या किसी की नीड हुई, ये सबसे ऊपर उठ गया हूँ। इसी को निर्वाण, कैवल्य और इसी को स्वर्ग की प्राप्ति या संन्यास जीवन, ये सब वही था जहाँ पे आप सब सेक्रीफाइस कर देते हो, अब कुछ नहीं चाहिए आपको। तो एसेटिज्म साथ में आया, क्योंकि कुछ लोग सोसाइटी से परेशान होते, बोलते चलिए इतने लोग खाना मांग रहे हैं, मैं खाना छोड़ देता हूँ, तो ऐसी चीज़ें होने लगी थी। So as a means of salvation from worldly life, तो अपनी दुनिया छोड़ दो। इसमें बहुत है, जोरोस्ट्रियन में भी ये सब चीज़ होती थी, सब में थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं से ये सब चेंजेस आने लगे। सैल्वेशन मतलब जीवन मरण से फ्री हो जाओ। लग रहा था कि पूरा हर जगह पाप हो रहा है तो हम लोग कुछ अच्छा काम करते हैं। ऐसी चीज़ें मैं आप लोगों से भी रिलेट करके बताना चाह रहा हूँ कि खाना पानी और नीडी चीज़ें जो दुनिया की पूरी सांसारिक चीज़ें हैं उसे छोड़ देना। Which was now preached by Upanishads, though it was also known to the Rigveda. तो उपनिषद में अब इसके ऊपर आ गया कि सैल्वेशन करने के लिए आप कैसे कैसे, अब इसके ऊपर पूरी थ्योरी लिखी जाने लगी, साइड बाय साइड इसमें लोग लिखना लगे, गुरु लोग लिखने लगे। तो बोलते हैं क्या ये ऋग्वेद में नहीं था, पहले नहीं था सैल्वेशन के मेथड, पहले भी थे, लेकिन उसको नए फॉर्म में लेके आने को शुरू कर दिया। ठीक है, ये आपको बात याद रखना है। It is to be noted. अच्छा आप लोग, मैं चार बुक का नाम बताता हूँ, ये लिए आप इसमें फर्क समझिए। वेद, ठीक है, उसके बाद ब्राह्मणास, फिर अरण्यक, अरण्यक और उसके बाद उपनिषद, और उसके बाद अगर टाइम मिलता है तो वेदांग भी देख लेना आप लोग, या उपवेद, उपवेद भी देख लेना। ये सब थोड़ा देखिए, इसमें आप लोग को बुकों के बारे में मालूम पड़ेगा। ये सब अलग है। ब्राह्मणिका जब अपना ब्राह्मणा जी अलग चीज़ है, ब्राह्मण अलग चीज़ है, ये हम लोग अलग बुक की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे बोलते हैं ऋग्वेद, जो हम लोग वेद बोलते हैं ये है, ये बात कर रहा है उपनिषद का। वेद और उपनिषद में क्या रिलेशन था, ये सब देखिए प्लीज डिटेल में जाइएगा इस, ठीक है, तो मजा आएगा आपको पढ़ने में। It is also it is to be noted that by the time of Upanishad, which is six century BC, 600 साल पहले, जीसस के बर्थ के पहले, the spread of asceticism was largely through the teachings of ascetics themselves and new teaching spread through the debates and discussion. तो ये चीज़ें हो कैसे रही थी, जैसे कि बोल रहे थे क्या भगवान करके, भगवान ने बोला, ऐसे बोल रहे थे कि लोग अपने में शेयर कर रहे थे कि हमको कम कर देना चाहिए ये सब चीज़ों को, दुनिया के वास्तविक ये सब जो बोलते हैं ना रियलिटी हमको लग रही है उससे ऊपर की रियलिटी जानना चाहिए, अल्टीमेट ट्रुथ जानना है हमको। अब अब ये सब खाना पीना भूख ये सब चीज़ छोड़ना पड़ेगा। ये डिस्कशन से करते थे, कोई कुछ बोलता था, कोई कुछ बोलता था, अपने अपने ओपिनियन, डिबेट, डिस्कशन, डिसेंट होता था। तो यही तो डेमोक्रेसी बोलते हैं इसी को, जहाँ पे आप बात कर सकते हैं। तो मतलब क्या, जो लड़ाई थी वो राजा लोग की थी, वहाँ पे वो लोग पब्लिक को घसीट के लेके जा रहे थे। समाज के कुछ तबके के लोग अभी भी ठीक थे जो ये सब डिस्कशन कर रहे थे इसके बीच में, लेकिन अल्टीमेटली इनकी सिचुएशन भी ख़राब हो जाएगी, ये लोग भी बेचारे परेशान हो जाएंगे। फिर देखेंगे फिर शहंशाह इनको बचाने वाला बुद्ध और हमारे महावीर आएंगे। लेकिन चलते हैं, स्टोरी बाकी अभी थोड़ी सी और पढ़ते हैं। In the eastern part of India there was the rise of free speculation and emergence of humanitarian and theistic movement. अब ध्यान रखना है, which in turn led to the new centers of spiritual leadership, uh, the ascetics and wanderers. अब आप लोग को एक चीज बताऊंगा, जैसे कि ध्यान रखना है। अब इसी के ईस्टर्न इंडिया में कौन कौन से पार्ट आते हैं आप लोग को मालूम है? बिहार, बंगाल, नॉर्थ ईस्ट हमारा पूरा, और उड़ीसा, बड़े बड़े यही मिलके आज जो मॉडर्न डे। तो देखिए बिहार और वो जोन में आए कौन? हमारे बुद्ध बाद में आएंगे, ठीक है। तो बुद्ध का जो जन्म था बोलते हैं लुम्बिनी में हुआ है, जो फॉरेन डे नेपाल में है, लुम्बिनी अयोध्या के नज़दीक है। लेकिन ये पूरा जो अपना सैल्वेशन निर्वाणा प्राप्त किए थे गया बोध गया बिहार में प्राप्त किए थे। तो वहाँ पे क्या हुआ, दो टाइप की मूवमेंट चालू है कि खाना पानी छोड़िए, तो जो संन्यास बोलते हैं ये सब चीज़ों से संन्यास ले लीजिए, एसेटिज्म, सब जो दुनिया की नीड छोड़ दीजिए। और दूसरी चीज़ वहीं पे भगवान ने, ये तो हुआ कि हम लोग खाना पानी छोड़ेंगे अपने तरफ से, वहीं पे कुछ लोग भगवान में बिलीव करने वाले भी आए कि ये, ये अगर हम लोग ये संसार बोलते हैं ना कि पाप पुण्य का लेखा जोखा, तो पाप बढ़ रहा है तो पुण्य करने वाले लोग भी, तो इसमें भगवान का नाम लेने वाले लोग भी आए। थिस्टिक मूवमेंट मतलब याद रखना है, थिस्टिक मतलब गॉड को मानने वाले लोग, वो लोग भी सामने आए। जब तक सोसाइटी पीस में रहे उसके लिए चाहे रिलीजन का सपोर्ट हो चाहे साइंस का सपोर्ट हो, दोनों अच्छी चीज़ है, तो वहाँ पे आए, ठीक है। अब उसी के हिसाब से दो तीन चीज़ें पूरे हर जगह फैल चुकी थी, ध्यान रखना कोई भी इमरजेंस हो रहा है किसके, ये जो ब्राह्मण्स बहुत ज़्यादा खराब ही कर रहे हैं सेक्रीफाइस के थ्रू, वुमेन्स को एजुकेशन माफ़ कर दिया, मतलब नहीं दे रहे हैं, प्लस वॉर ही वॉर किए जा रहे हैं, तो इससे बहुत नुकसान होता था। तो जानवर जा ही रहे थे, लोगों का पैसा भी जा रहा था, लोगों का बॉडी भी जा रहा था वॉर में, और इकोनॉमी में कुछ बन नहीं रहा था, ट्राइब्स भी खराब हो रहे थे, नेचर भी खराब हो रहा था, बहुत सी ऐसी चीज़ चल रही थी। तो लोग सोल्यूशन भी ढूंढ रहे थे साइड में। और इसी बंगाल को इसलिए बोलते हैं आज का जो मॉडर्न डे बंगाल है ना, उसकी नींव बहुत पुरानी है। लोग भूल जाते हैं कि कौन क्या था। आज बंगाल की कंडीशन को देख के बोलते हैं कि बंगाल कितना बेकार है। बंगाल बहुत समय तक अच्छा रिच रहा है, हर इंटेलिजेंट इंसान बंगाल ही प्रोड्यूस कर पा रहा है अभी तक। चाहे आप नोबेल लॉरेट रविन्द्रनाथ टैगोर ले लीजिए, अमर्त्य सेन ले लीजिए, जो इंडिया में नोबेल प्राइज़ मिला है सब वहीं से आ रहे हैं। अभी सब लोग बोलेंगे एक हमारे डॉक्टर हरविंद खुराना है जो हरियाणा से हैं, लेकिन वो नॉन रिटर्नी इंडियन है, एन आर आई हैं वो। So they now rejected the authority of Vedas and Vedic priests, though they continued to believe the doctrine of transmigration and the law of deeds. अब यहाँ से देखेंगे आप वेदों की इज्जत गिरने लगी।
अब लोग का वेदों पे विश्वास उठ गया, क्योंकि जो वेद बताने वाले लोग थे ब्राह्मण, वही पूरा चीज़ खराब कर रहे थे। तो लोग अब सीरियस हो चुके, बोलते नहीं हम वेद को नहीं मानेंगे, जो ह्यूमन की भलाई नहीं करता वो वेद, वेद किस काम का। अब लोग वेद से दूर भागने लगे, लेकिन सब चीज़ से दूर नहीं भागे। ट्रांसमाइग्रेशन मतलब क्या, पुनर्जन्म। याद रख लीजिए वर्ड को, पुनर्जन्म। पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे, अभी भी मानते थे कि पुनर्जन्म होता है। और दूसरा, मैं जैसा कर्म करूंगा वैसा मुझे फल मिलेगा। ये बुद्धा भी मानते थे, महावीर भी मानते थे। लेकिन जैसे कि समझिए अब जो हमारी हिंदू फिलोसफी क्या बोलते हैं, कुछ लोग बोलते हैं one life baby, one life है, एक ज़िंदगी में जो करना है कर मर के इसी में जीना है। नहीं, हिंदू धर्म क्या बोलता था कि आप जो अगर अच्छा कर रहे हो तो अगर इस जन्म में समझो आपको नुकसान भी हो गया, आपके नेक्स्ट जन्म में आपको फ़ायदा मिलेगा, समझ गए, ये मतलब था। लेकिन अगर आप सोच रहे हो कि इस जन्म में मैं इतना खराब काम करके भी बच गया, देखो इतनी अच्छी ज़िंदगी जी रहा हूँ, तो उसका नेक्स्ट जो जन्म होगा वो खराब होगा। ये साइकिल बनाया था हिंदू फिलोसफी ने, इसलिए सबको, ताकि सब लोग अच्छे से काम कर पाए। मैं सिर्फ हिंदू फिलोसफी, क्योंकि हिंदू कल्चर इंडिया का बहुत डोमिनेटिंग रहा है, क्योंकि जो बाकी सब कल्चर वो लेटर ऑन है, और जैसे चैप्टर बढ़ रहा है उसी हिसाब से मैं भी बढ़ूंगा। They frowned, they frowned upon the blood sacrifice which became a part of Brahminical ritual. तो फ्रॉन्ड मतलब दूर भागे ये लोग, बोलते हैं भाई पहली बात तो सेक्रीफाइस बंद करो, एनिमल्स को काटना बंद करो, पैसा मांगते हो तुम लोग, पहले दूध घी मांगते थे, अब तो तुम पैसा ही मांगते हो, अब एनिमल मांग रहे हो, कहाँ से लाएंगे सब, बंद करो ये सब। तो ये पहले दूर हो गए, उससे सेक्रीफाइस नहीं करना भाई, हम यज्ञ वज्ञ ठीक है कराएंगे, हम नॉर्मल छोटी मोटी पूजा कराएंगे। आज जो आप लोग घर में यज्ञ कराते हो ना, ये एट्थ सेंचुरी में हुआ था, हमारे जीसस के बर्थ के भक्ति मूवमेंट आया था इंडिया में, वो वो वाला फॉर्म देखते हो आप, जो पहले वाले फॉर्म थे वो रेयरली अवेलेबल हैं। Please make sure that India में हिंदू के लिए दो चीज़ें, एक वैदिक कल्चर है और एक भक्ति मूवमेंट के बाद वाला। जैसे कि आप लोग अवतार देखते हो ना, अवतार भगवान का अवतार आए, विष्णु का अवतार आते हैं, ये अवतार एट्थ सेंचुरी से आते हैं। ये सब एट्थ सेंचुरी की जो नया भक्ति मूवमेंट आई थी वहाँ से आए सबके सब। तो utmost importance was given to the practice of ahimsa and non injury of living beings. अहिंसा मतलब कभी भी वायलेंस नहीं करना है, ये बहुत ध्यान दे रहे थे लोग। जैसे गांधी ध्यान दे रहे थे कि लड़ाई भले हमको आज़ाद होना है लेकिन हम लड़ाई नहीं करेंगे, ध्यान दिया जा रहा था कि कुछ भी हो जाए, हम टूट जाएं फिर भी हमको बटे डटे रहना है। उसी तरह से इस टाइम पे ध्यान दिया जाता है कि इसी के बीच में हमको टूटना नहीं, हम लोग नॉन वायलेंट रहेंगे। As you would have inferred that we are referring now to the wandering teachers Vardhaman Mahavir and Gautam Buddha. तो यहाँ पे जो वैंडरर्स बोला था उसका मतलब आप लोग को अब समझा होगा कि एसेटिक्स एंड वैंडरर्स। तो एसेटिक्स मतलब जो जीवन के दुख मख से सब छोड़ दिया, सब हमारे जैन के बारे में बार बार बोलता हूँ, उन्होंने खाना पानी कपड़ा सब छोड़ दिया था, बारह साल तक घूमते रहे। वैंडरर मतलब जो घूमता रहा, लोगों ने उनको पत्थर मारा, फिर भी जब उन्होंने अपना मुंह खोला तो लोगों को मालूम पड़ा कि अरे इतना ज्ञान वाला इंसान कहाँ से आ सकता है। और इसी तरह से बुद्ध अपना राजपाट छोड़ के, अपना किंग थे, किंग छोड़ के अपना लोगों के बीच में आए, ताकि ये जो पूरा लालचगिरी चल रही है, लोग जो बुरे दबे पड़े उनको सैल्वेशन दें।
तो नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो हमारा महावीर और बुद्धा के बारे में और डिटेल में होगा। चैप्टर के स्टार्ट में भी हमने किया था। हम हैं टुवर्ड्स द एजुकेशन कंडीशन में, तो एजुकेशन में ये लोग क्या करते हैं हम वो देखेंगे। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक दबाना, कमेंट करना, अपने दोस्तों में से शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, have a great and nice day at sayonara. लेकिन वादे के साथ कि मिलेंगे दोबारा।